हेलो बच्चों, मैं फिर से आ गया musical physicswallah sk vishwas आपके समक्ष रे ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर थर्टी लेके, और लेक्चर नंबर थर्टी का पार्ट फोर होगा ये, और ये लास्ट होगा लेक्चर लास्ट, ये लेक्चर थर्टी का लास्ट है। देखिए पिछले क्लास में मैंने आपको लेक्चर नंबर थर्टी के पार्ट थ्री में एक क्वेश्चन बताया था और बोला था बना के लाने के लिए। ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन ये यहाँ पर बताए हैं, और इससे नीचे क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था देख लीजिए, ये नीचे क्वेश्चन देखिए दिख रहा है। देखिए क्वेश्चन था find the angle of prism of dispersive power point zero two one, dispersive power मतलब ओमेगा, एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब mu one point five two to form an achromatic combination. Achromatic combination कहने का मतलब क्या हुआ? एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन का मतलब हुआ कि डिस्पर्सन नहीं हो, डेविएशन हो, मतलब डेविएशन विदाउट डिस्पर्सन। एक्रोमेटिक का मतलब हुआ deviation without dispersion, achromatic combination का मतलब, ठीक है। चलिए, to form an achromatic combination with prism of angle four point two degree and dispersive power point zero four five, dispersive power है point zero four five, having refractive index one point six five. तो यहाँ देखिए फर्स्ट प्रिज्म का वैल्यू, फर्स्ट प्रिज्म और सेकंड प्रिज्म अगर देखा जाए तो दोनों का कॉम्बिनेशन ऐसा है, दोनों का प्रिज्म का, कि जिसमें डेविएशन हो लेकिन डिस्पर्सन नहीं हो, डेविएशन हो डिस्पर्सन नहीं हो। तो यहाँ देखिए ये बात लिख दिए हैं, for achromatic combination theta net zero होगा, और जब थीटा नेट जीरो होगा तो theta one plus theta two equal to zero, अर्थात थीटा प्लस थीटा डैश भी हम लिख सकते हैं। वैसे हम यहाँ थीटा प्लस थीटा डैश ही लिख रहे हैं, theta plus theta dash equal to zero, ठीक है। बिकॉज डेविएशन विदाउट डिस्पर्सन होगा, मतलब डेविएशन विदाउट डिस्पर्सन होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम जानते हैं डिस्पर्सिव पावर, एंगुलर डिस्पर्सन और मीन डेविएशन का रेशियो होता है। तो यहाँ से थीटा बराबर ओमेगा डेल्टा लिख सकते हैं, तो ओमेगा डेल्टा प्लस थीटा के स्थान पर ओमेगा डेल्टा और प्लस थीटा डैश के स्थान पर क्या होगा, omega delta omega dash delta dash बराबर जीरो। यहाँ से ये वैल्यू तो थोड़ा सा रिकैप कर दें कि आपके माइंड में आ जाए। और डेल्टा का वैल्यू होता है mu minus one into A, ठीक है। अब यहाँ पर ओमेगा डेल्टा के स्थान पर यहाँ से देखिए डेल्टा का स्थान mu minus one into A बराबर minus omega delta into mu dash minus one into A dash. देखिए फर्स्ट प्रिज्म का ओमेगा का वैल्यू दिया हुआ है और आपको ए डैश निकालना है। तो देखिए ओमेगा का वैल्यू क्या होगा, हो जाएगा पॉइंट जीरो फोर फाइव। यहाँ देखिए दिया हुआ है, यह <clears throat> कहाँ है, यह of an, of angle 4.2 and dispersive power 0.045, मतलब फर्स्ट प्रिज्म का जो दिया हुआ है ये डिस्पर्सिव पावर 0.045 और एंगल दिया हुआ है 4.2। तो फर्स्ट प्रिज्म हम मान रहे हैं, फर्स्ट प्रिज्म का जो एंगुलर डिस्पर्सन है वो थीटा, तो थीटा के लिए हम ओमेगा इंटू मतलब ओमेगा डेल्टा लिखेंगे, तो omega into mu minus one into A, ठीक है। तो फर्स्ट प्रिज्म का ये जब वैल्यू पुट कर दिए, देखिए एंगल दिया हुआ है 4.2, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है 1.65 और डिस्पर्सिव पावर दिया 0.045, ये पुट कर दिए। सेकेंड के लिए हमको ए डैश मतलब प्रिज्म, देखिए find the angle of prism of dispersive power इतना, तो डिस्पर्सिव पावर यह यहाँ पर ओमेगा डैश 0.021 और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.51 पुट कर दिए। इसका कैलकुलेट किए तो देखिए इसको कैलकुलेट करिएगा तो आपको आ जाएगा इतना, आ, ये मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा 0.12285 डिवाइडेड बाय 0.01092, और ये निगेटिव में आ गया, मतलब ए डैश बराबर कैलकुलेशन करिएगा, कैलकुलेटर से कर लीजिएगा, वैसे भी मुजबानी भी कर सकते हैं, तो आ जाएगा 11.25 माइनस में। तो माइनस सिंबल तो ये बताता है कि प्रिज्म जो है दोनों प्रिज्म एक दूसरे का उल्टा होगा, इन्वर्टेड होगा, तो इसका वैल्यू जो हो जाएगा, वैल्यू, वैल्यू क्या हो जाएगा प्रिज्म एंगल का 11.25, तो आंसर आ जाएगा इसका 11.25। इसमें ऑप्शन लिखे नहीं है, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन था 11.25, ठीक है। तो और सेकेंड ऑप्शन था शायद 12, थर्ड ऑप्शन था 11 और फोर्थ ऑप्शन था 12.5, ऐसा ही कुछ था। वैसे ऑप्शन देख लीजिएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देख रहे हैं लेक्चर 30, ये तो पिछले आ, क्लास का क्वेश्चन था, वो हो गया। और आप बताइएगा क्या बनाए थे कि नहीं, आपसे बना था कि नहीं, ठीक है, पुटिंग गेटिंग था। चलिए अब देख रहे हैं डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन। अब हम देख रहे हैं डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन, ठीक है। तो डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन में हम, इसको हम डायरेक्ट विजन प्रिज्म भी बोल सकते हैं। वहां हम बोले थे डेविएशन विदाउट डिस्पर्सन को एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन, और यहाँ डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन को बोलेंगे डायरेक्ट विजन प्रिज्म, ठीक है। अब इसको कैसे डिफाइन करेंगे, the combination of two prisms such that the dispersion occurs but net deviation becomes zero. अच्छा, एक बार इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका नोट्स आप बना लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और उसके बाद <clears throat> देखिए चलिए हो गया। तो यहाँ पर डेविएशन जीरो होगा मतलब डेल्टा नेट का वैल्यू जीरो, और डिस्पर्सन होगा मतलब डेल्टा डिस्पर्सन होगा मतलब थीटा नेट का वैल्यू जीरो नहीं होगा। अब ऐसा कंबाइन कर दिए, एक प्रिज्म ले लिए सीधा एक उल्टा, इसको इस प्रकार कंबाइन करना है कि डेविएशन नहीं हो और डिस्पर्सन हो। डिस्पर्सन हो का मतलब कलर में टूट जाए, मतलब नीचे रेड वाला हो जाए ऊपर वायलेट हो जाए, होता है ना विबजियोर। ऐसा ये देखिए ये, ये दोनों इसके पैरेलल होगा, पैरेलल मतलब डेविएशन नहीं हुआ, पैरेलल है मतलब डेविएट नहीं किया, जिस डायरेक्शन में ये जा रहा था उसी डायरेक्शन में ये जा रहा है। तो देखिए दो प्रिज्म का ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें वर्ण विक्षेपण हो लेकिन विचलन नहीं हो, उसको हम बोलेंगे क्या, डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन, मतलब direct vision prism. Net deviation zero, तो डेल्टा प्लस डेल्टा डैश बराबर जीरो। अब देखिए delta mu minus one into A plus delta dash, तो mu dash minus one into A dash बराबर जीरो। <clears throat> डेविएशन का formula पता है ना, mu minus one into A. अब यहाँ से हम कैलकुलेट कर ले ए डैश बराबर, तो ये इस साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो minus mu minus one into A या डिवाइडेड बाय हो जाएगा म्यू डैश माइनस वन। यहाँ negative sign shows that the second prism should be inverted, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट, यहाँ से हम देख रहे हैं वैल्यू कि डेल्टा।